बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। अल्लाह का शुक्र है, हम सब भी अच्छे हैं और आप सबके लिए भी दुआ करते हैं। अल्लाह ताला आप सबको भी खुश रखे, आमीन सुम्मा आमीन। इसकी पहली वाली ब्लॉग से आप लोगों को मालूम चल गया होगा कि मैं पहुंच गई हूँ अपने घर और घर पहुंचने के बाद बहुत ज़्यादा घर मेसी हो रखा था तो उसको क्लीन करने का टाइम आ चुका था, क्योंकि जब तक आप अपने हाथ से क्लीन नहीं करोगे तो फिर आपको ऐसा लगेगा कि आपके हिसाब से चीज़ें नहीं रखी हुई हैं। तो क्लीन तो घर था, ऐसा नहीं है कि क्लीन नहीं था, बट जब तक चीज़ें अपने हिसाब से ना हो और अपने तरीके से आप अरेंज ना करो तो आपको कुछ अधूरा अधूरा सा लगता है। तो ये सबके साथ होता है कि अगर आपके हिसाब से कोई चीज़ें नहीं रखी हैं और आपने उसे खुद से अरेंज नहीं किया है तो आपको उसमें कुछ कम ज़्यादा लगेगा ही लगेगा। ये सबके साथ होता है। तो मैंने नाश्ता वगैरह कर लिया था, नाश्ता बना के सबको करवा भी ली थी और उसके बाद स्टार्ट हो गया था हमारा क्लीनिंग का काम। तो मैंने कहा कि लाओ रूम से क्लीनिंग करते हैं, क्योंकि जैसे भी बच्चों को नींद वगैरह लगेगी तो हम उनको रूम में सुला सकते हैं और रूम क्लीन रहेगा तो खुद का भी आराम करने का मन किया तो आके कर सकते हैं। और ये रूम बहुत ज़्यादा मेसी हो रखा है तो इसको लास्ट में करेंगे और आपके साथ वीडियो शेयर करेंगे। तो हम आ गए थे किचन में, तो किचन देख लीजिए किस तरीके से अस्त व्यस्त हो रखा है किचन का। तो किचन का भी डीप क्लीनिंग करना है हम लोगों को। तो सबसे पहले मैं क्लीनिंग करने से पहले जो भी किचन में मैंने अभी नाश्ता बनाया, खाना बनाया, तो सबको अच्छे से बाउल में सबको अच्छे से बाउल में निकाल लूँगी और जो भी मेरे पास कढ़ाई, कुकर, गंज जो भी चीज़ें हैं सबको मैं अच्छे से धुलने में डाल दूँगी, क्योंकि इससे क्या है कि किचन और ज़्यादा गंदा लगता है अगर आपके पास कढ़ाई, कुकर सब कुछ किचन में यूज हो रहा है तो। तो आप कभी भी दाल सब्जी कुछ भी बनाइए तो उसको एक बाउल में ट्रांसफ़र कर दीजिए और उस पर फिर रख दीजिए। तो इससे क्या है किचन भी क्लीन लगता है और आपका जो फैला फैला सा लगता है बर्तन वगैरह सब अच्छा नहीं लगता है। तो मैं यहाँ पे साफ़ कर रही थी, जो मेरा मैट वगैरह है सबको साथ साथ में पोंछते भी जा रही थी और जो गैस वगैरह है सबको क्लीन कर रही थी, क्योंकि इसका काम मुझे अभी था नहीं। तो मैंने कहा लाओ साथ साथ में इसकी भी सफाई कर देते हैं, क्योंकि क्लीनिंग तो करना ही है, तो एक तरफ से स्टार्ट करेंगे तब तो जाके क्लीनिंग कंप्लीट होगी। और उसके बाद जितना भी ये जो डब्बा ढक्कन वगैरह दिख रहा है सबको भी क्लीन कर लेंगे। तो पहले करते हैं गैस की क्लीनिंग। वैसे ज़्यादा ज़्यादा साफ़ सफाई करने की ज़रूरत नहीं थी, लेकिन चीज़ें अपने हिसाब से अरेंज करना था, तो मैंने कहा कि जब कर ही रहे हैं तो अच्छे से क्लीनिंग कर देते हैं। इससे क्या होगा कि सब चीज़ें अपने हिसाब से अरेंज भी हो जाएंगी और हमको खुद में भी अच्छा लगेगा कि हमने आज कुछ अच्छा किया। तो मैंने पहले भी बताया, बहुत से लोग मेरे से पूछते हैं कि आप इतना ज़्यादा मैनेज कैसे कर लेती हो कि आप कभी भी बोर नहीं होती हो काम से और काम करने में आपको इंटरेस्ट लगता है, आपके काम भी टाइम पे हो जाते हैं, सब चीज़ों को कैसे मैनेज कर लेती हो। तो देखो सबके साथ होता है ऐसा, मेरे साथ बस नहीं होता है, सबके साथ होता है। पहला रूल मेरा ये है कि मैं साथ के साथ काम को करना पसंद करती हूँ, मतलब हाथ के हाथ। जैसे ही मेरा कोई काम फिनिश हुआ तो उसको हाथ के हाथ क्लीन कर लूँ। जैसे अभी मेरे को आराम करने का मन नहीं था, क्योंकि जब तक मेरा किचन क्लीन नहीं हो जाता तब तक क्या करूँगी आराम करके, तो लाओ पहले किचन क्लीन कर लेते हैं और उसके बाद इकट्ठा नहा धुल के आराम करेंगे। तो ये जो बर्तन वगैरह था साथ के साथ इसको भी मैं निकाल दूँगी बाहर। इससे क्या है कि जो भी।
एक टिप देती हूँ आप लोग को, अगर आप लोग के पास बन पाता है तो आप हमेशा डबल किचन रखिए। एक किचन ये जो सामने फ्रंट में रहता है जिसकी रोज़ क्लीनिंग कर सकते हैं, अच्छे से साफ़ सफाई कर सकते हैं और रख सकते हैं। और एक स्टोर रूम जो मेरे किचन के बगल में है, आप लोग इससे पहले भी वीडियो में देखे होंगे, जिसको आप मेसी भी रख सकते हैं, हफ्ते में पंद्रह दिन में दस दिन में आप उसको क्लीन कर लें तो आपका किचन हमेशा ऑर्गेनाइज भी रहेगा और क्लीन भी रहेगा। तो यहाँ पे मेरा जो भी बर्तन वगैरह था, जो भी एक्स्ट्रा चीज़ें थी किचन में, सबको मैं बाहर कर देती हूँ ताकि मैं धुल दूँ, किचन को धुलाई कर दूँ और पोछ पोछ पाछ के साफ़ सफाई कर दूँ, तो इससे मेरा क्लीनिंग किचन क्या है, क्लीन दिखेगा। तो जो भी एक्स्ट्रा चीज़ें थी सबको मैं बाहर रख दी। और आपको लोग को जैसे मैंने बताया कि डबल किचन का फ़ायदा ये होता है कि एक किचन अंदर है, वो मेसी भी हो रखेगा तो मुझे कोई टेंशन नहीं रहेगा, क्योंकि दस दिन पंद्रह दिन हफ्ते भर में मैं उसको एक बार क्लीनिंग कर लूँगी, तो ज़्यादा मेहनत नहीं लगता ऐसे में। ऐसे में मुझे क्लीन अगर करना भी पड़ा तो सिर्फ दो ही रैक करना पड़ता है, एक ये डब्बा ढक्कन वाला रैक और एक बर्तन वाला रैक। तो इससे क्लीनिंग भी जल्दी हो जाती है, साफ़ सुथरा भी दिखता है किचन और आपका टाइम भी बच जाता है। तो <laughs> घर बड़ा हो या छोटा, किचन हमेशा डबल होना चाहिए। तो <laughs> ध्यान में लगाइए और अगर किचन बना रहे हैं तो इसी तरीके से कुछ बनाइए, किचन के अंदर एक किचन, ताकि स्टोर रूम का काम भी करे और आपका किचन का भी काम करे। तो जितना डब्बा ढक्कन वगैरह था सबको मैं निकाल लूँगी, उसको भी डब्बे और ढक्कन को भी अच्छे तरीके से पानी से गीला करके कपड़े से पोंछ लूँगी। धुलाई इसलिए नहीं कर रही क्योंकि अभी जस्ट सुबरात बीता है, तो मान लोगों ने अच्छे से साफ़ सफाई और धुलाई वगैरह कर रखा था और रोज़ा से एक दिन पहले टाइम मिलेगा तो मैं इसको क्लीन कर दूँगी। और अगर टाइम नहीं मिला तो रमज़ान में कर लेंगे, रोज़ा ईद से एक दिन पहले। तो देखिए मेरा पूरा जो डब्बा ढक्कन था वो अच्छे से ऑर्गेनाइज हो चुका है, डब्बा ढक्कन जो भी था अच्छे से ऑर्गेनाइज हो चुका है, अच्छा भी लग रहा है, देखने में भी अच्छा लग रहा है। और अब बच गया कांच वाला कप गिलास वाला रेक, तो अब उसको भी मैं अच्छे से सफाई करके फिर उसको भी पोंछ के निकाल लूँगी। और जितना एक्स्ट्रा सी चीज़ यहाँ पे रखी हुई थी, अचार वगैरह का डब्बा और जो मतलब जो डब्बा ढक्कन मुझे यूज़ का नहीं था, जिसकी ज़रूरत अभी नहीं पड़ रही थी और काम नहीं था और वो यहाँ पे रखा हुआ था, तो सबको हटा के मैं अंदर किचन में कर दे रही थी। इससे क्या हुआ कि मेरा किचन भी ऑर्गेनाइज दिखेगा, क्लीन भी दिखेगा और काम करने का मन भी करेगा। और अभी मुझे यहाँ पे अवन भी सेट करना है, जो अवन मैंने लेके आया है उसको भी सेट करना है, तो उसके हिसाब से भी चीज़ों को बनाना करना पड़ेगा मुझे। तो अभी फ़िलहाल इतनी ही क्लीनिंग कर लेते हैं और साफ़ सफाई, उसके बाद फिर आगे की चीज़ें करेंगे। आने के बाद थक कुछ ज़्यादा ही गई थी और वीडियो बनाने के लिए तो मैं वीडियो शूट करके रखी थी, बट टाइम नहीं मिल रहा था कि वॉइस रिकॉर्डिंग करूँ, अब आप लोग के पास शेयर करूँ। और अब रमज़ान स्टार्ट होने वाला है, तो अब रमज़ान से रिलेटिव वीडियो आपको मिलेंगे, मतलब आप रमज़ान का प्रिपरेशन पहले कैसे कर सकते हैं, कुछ किचन टिप्स मिलेंगे, कुछ रमज़ान के प्रिपरेशन मिलेंगे और इस तरीके के ही वीडियो मैं लेके आने की कोशिश करूँगी ताकि आप लोग को भी हेल्प हो सके कि आप रमज़ान की तैयारी पहले से कैसे कर सकते हैं। तो अभी जो भी चीज़ें हैं उनको मैं बाहर कर लेती हूँ और ऑलमोस्ट ऊपर का जो भी क्लीनिंग है आप लोग देख के, के भी लगता होगा कि ऊपर का जो ऑलमोस्ट क्लीनिंग है वो कंप्लीट हो चुका है। जो भी इंडक्शन वगैरह पोछाई करना था, जो भी एक्स्ट्रा बर्तन वगैरह था सब निकाल दी हूँ। जो भी मैट मैंने दीवार पे सेट किया है वो सब मैट को भी मैंने अच्छे तरीके से पोंछ ली। अल्फ़ी, उसको किचन के अंदर घुसना बहुत पसंद है।
और बाहर से बर्तन धुल के आ चुका है तो अब इसको भी लगा देते हैं, हाथ के हाथ लगा देंगे तो इससे क्या हमारा ये अच्छा दिखेगा। ये मैं, ये जो पट, हमारा प्लाई था वो बहुत ज़्यादा गंदा हो रखा था तो मैंने कहा इसको भी अच्छे तरीके से पोंछ लेते हैं और इसके ऊपर का जो भी सामान है उसको भी अच्छे तरीके से अरेंज कर देंगे तो अच्छा लगेगा। उसके बाद सब कुछ अरेंज करने के बाद कुछ इस तरीके से मेरा किचन क्लीन भी हो चुका था, अरेंज भी मैंने अच्छे तरीके से अरेंज भी कर रखा था किचन को और क्लीन भी हो चुका था तो अब अच्छा लग रहा था किचन देख के। सब चीज़ें देखो कितनी अच्छी तरीके से धुल पोछ के साफ़ भी हो गई, एक्स्ट्रा बर्तन वगैरह भी हटा दिए। ये एक डब्बे के ऊपर रखा हुआ ये कपड़ा मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है, लेकिन माँ बार बार ढक देती है क्योंकि कहती है गर्दा वगैरह लगता है इसके ऊपर। खैर कोई बात नहीं, साफ़ कपड़ा ढूंढेंगे और फिर इसको ढकने की कोशिश करेंगे और नहीं तो ऐसे ही पोछा ही करेंगे इसकी, क्लीनिंग वगैरह करते रहेंगे। तो ऑलमोस्ट किचन का काम कंप्लीट और किचन साफ़ तो सब कुछ अच्छा। उसके बाद अब आ जाते हैं घर की साफ़ सफाई करने के लिए। बहुत से लोग बोर हो जाते हैं मेरा ये वाला वीडियो देख के और बहुत से लोग को अच्छा लगता है। कई लोगों की डिमांड भी है कि आप घर की क्लीनिंग कैसे करती हैं और कुछ क्लीनिंग की टिप भी दिया करिए। तो देखिए, सारे लोगों की तो ख्वाहिश पूरी नहीं हो सकती है, बट जिनकी ख्वाहिश कर, ख्वाहिश पूरी कर सकती हूँ उनकी तो कर ही देंगे कि किसको कैसा वीडियो चाहिए उस हिसाब से। तो मैंने आ, मैं आ गई थी यहाँ फ़र्स्ट वाले रूम में वीडियो बनाने के लिए, क्योंकि फ़र्स्ट रूम भी मेसी हो रखा था, बहुत सी ऐसी चीज़ें थी जो रूम में ज़रूरत नहीं थी और रखी हुई थी, तो मैंने इन सब चीज़ों को हटाया। सोफ़ा वगैरह जो भी क्लीन करना था सब क्लीन वगैरह कर दिया। उसके बाद से जो भी एक्स्ट्रा चीज़ें थी उन सब चीज़ों को हटाने की कोशिश कर रही थी, ताकि ये स्टोर हमारा ये बैठक रूम है जो हमारा लिविंग रूम है, तो वो लिविंग रूम के जैसा ही रहे तो अच्छा लगेगा, वरना बहुत सी चीज़ें इसमें आप एडजस्ट कर दोगे तो अच्छा नहीं लगता। तो जो भी एक्स्ट्रा चीज़ें थी उनको हटाने की कोशिश कर रही थी, क्योंकि first impression is a last impression. अगर आप घर पे घुसते हो और आपका फ़र्स्ट इंप्रेशन अच्छा रहता है तो लास्ट इंप्रेशन भी अच्छा रहेगा। तो ये जो <laughs> चावल है या धान है उसको चेक कर रही थी, तो शायद चावल था तो उसको भी हटा के अंदर कर देते हैं। चावल नहीं था, धान था। चावल रहता तो मैं इसको अंदर रूम में ले गई होती, धान था इसलिए मैंने यहीं पे छोड़ दिया, क्योंकि शायद माँ सुखवा के रखी होंगी कुटवाने के लिए, इसलिए यहीं रहेगा तो ठीक है। उसके बाद कर देते हैं झाड़ू। झाड़ू वगैरह लगाने के बाद आ गए थे सेकंड रूम में। सेकंड रूम में आप मेरा लगेज वगैरह देख सकते हैं, अभी भी ऐसे ही पड़ा है, तो इसको भी हटाने की ज़रूरत है, तो जल्दी जल्दी इसको भी हटा लेते हैं। पहले बेड वेड से शुरू करते हैं, जैसे ही बेड वेड क्लीन हो जाता है तो फिर जो एक्स्ट्रा चीज़ें हैं उस रूम से भी हटाने की कोशिश करेंगे। तो जो भी एक्स्ट्रा चीज़ें थी यहाँ से उसको भी हटाने की, मतलब मैंने पहले भी कहा और अभी भी कहती हूँ, हाथ के हाथ काम करने से काम बहुत जल्दी हो जाता है और अच्छा भी लगता है। और जब घर अच्छा क्लीन वगैरह अच्छे से लगता है तो आपका मन भी खुद ब खुद फ्रेश लगेगा। और बहुत से लोग मुझ पर कमेंट भी पास करते हैं कि, मैंने पहले भी बोला है और अभी भी बोल रही हूँ कि बहुत से लोग मुझ पर कमेंट पास भी करते हैं कि आप ये नहीं करती हो, आप वो नहीं करती हो, आपसे ये नहीं आता, आपसे वो नहीं आता। तो देखिए, अपना अपना माइंड है, अपनी अपनी चीज़ें हैं, अच्छा करूँ बुरा करूँ, करूँगी तो मैं ही। <laughs> मेरे घर का काम आप आके नहीं कर दोगे, आप सिर्फ कमेंट कर सकते हो, काम नहीं कर सकते हो। काम मुझे खुद करना पड़ेगा, तो कमेंट पे मैं ज़्यादा ध्यान नहीं देती हूँ, अपने काम पे ध्यान देती हूँ, क्योंकि काम तो मुझे खुद ही करना है, आपके कमेंट से मेरा काम तो होना नहीं है। तो आप अच्छे कमेंट्स करेंगे तो आपका वेलकम है और अगर आपको ऐसे ही फालतू कमेंट्स करने हैं तो अब मैं कुछ नहीं कर सकती हूँ। बाकी अब मेरा क्लीनिंग वगैरह काम ख़त्म हो चुका था, झाड़ू वगैरह लग चुका था, बस पोछा लगाना बचा था। और जैसे मैं आप लोग को बताई कि घर पे दो लोगों को ही देख के मैं अपना कैमरा बंद करती हूँ। एक तो मेरे अब्बा जी, क्योंकि उनको इन सब चीज़ों के बारे में कोई ज़्यादा आइडिया वगैरह नहीं है और एक रिस्पेक्ट नाम की चीज़ होती है तो अब्बा जी को, अब्बा जैसे घर में आते हैं तो मैं अपना कैमरा क्लोज कर देती हूँ, वैसे वो बोलते कुछ भी नहीं है। और दूसरा हस्बैंड जी, जिनको आप लोग जानते हो कि वीडियो पीछे खड़े हैं <laughs> उनको मेरा वीडियो शूट करना पसंद नहीं है, कैमरा वगैरह स्टार्ट करना, इसलिए जब भी वो आते हैं घर में इंटर करते हैं तो मैं कैमरा अपना क्लोज कर देती हूँ। जब उनको इंटरेस्ट ही नहीं है इन सब चीज़ों में, इन सब चीज़ से कोई इंटरेस्ट नहीं लेते तो मैं उनके सामने ये सब चीज़ें करती भी नहीं हूँ। जब वो नहीं रहते हैं तो ही वीडियो शूट वगैरह चलता है मेरा। और कभी कभी वो फेस मतलब मैं वॉइस रिकॉर्डिंग करती हूँ और वो सामने आ जाते हैं <laughs> तो मैं वॉइस रिकॉर्डिंग बंद कर देती हूँ। अब इससे ज़्यादा क्या कर सकते हैं? अपना अपना मतलब अपना अपना शौक़ है, उनको नहीं अच्छा लगता तो वो नहीं इन सब चीज़ में इंटरेस्ट लेते और मुझे अच्छा लगता है तो मैं इंटरेस्ट लेती हूँ। तो मेरा झाड़ू पोछा हो चुका था और अब किचन लास्ट बचा था, लास्ट किचन बच गया था। किचन को भी झाड़ पोछ के चिकना कर लेते हैं। जैसे झाड़ पोछ के सब साफ़ सुथरा हो जाएगा तो मेरा काम भी ख़त्म हो जाएगा और आज का जो मेरा वर्क था वो सब चीज़ ख़त्म। अब बच गया है सिर्फ नहाना और धुलना, तब तक मैं कपड़े वगैरह धुल के डाल देती हूँ और नहा के आती हूँ। तो <laughs> अब इसके बाद मैंने कोई सूट नहीं किया था, फिर इकट्ठा मिलते हैं अब आपसे। देखिए मेरे सारे कपड़े धुल के डाल दिए हैं। अब जब तक कपड़ा धुल सूख रहा है और तब तक हम खाना खा लेते हैं। खाना खाने के बाद कुछ देर आराम करेंगे और उसके बाद कपड़ा प्रेस करेंगे। तो अब शायद आप लोग के लिए कोई वीडियो ना बना पाऊँ क्योंकि अब थक चुकी हूँ और अभी वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। तो बाकी वीडियो रात में बनाएंगे और फिर आप लोग को दिखाएंगे कि हमने रात में क्या-क्या बनाया और क्या-क्या खाया। फ़िलहाल इतना वीडियो ही दिखाते हैं आप लोग को। आप लोगों ने जैसा वीडियो में देखा उससे समझ गए होंगे कि मैं ससुराल पहुंच चुकी हूँ और आने के बाद जो भी मेरे अपने घर की साफ़ सफाई थी वो सब मैंने क्लीन की। उसके बाद नहा धोआ के रेडी हुई तो मन कर रहा था कुछ सादा खाना खाने का, इसलिए आज मैंने सादा खाना ही बनाया था क्योंकि रात में मुझे बिरयानी खाने का मन है तो मैं रात में बिरयानी बनाऊंगी, तो उससे पहले कुछ सादा खाना ही खाना था, इसलिए मैंने सादा खाना दाल चावल पालक की साग और एक अचार लेके आया हूँ। और जब तक आप लोग मेरी वीडियो देखिए, पूरी वीडियो देखिए, तब तक मैं खाना फिनिश कर लेती हूँ। बाय बाय, अल्लाह हाफिज़। दुआ में याद रखिएगा, नेक्स्ट वीडियो का वेट कीजिएगा और लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।
यहाँ पे मैं आप लोग को टाइम दिखा रही थी, रात के नौ बज रहे थे और मैं कोई सूट नहीं कर पाई थी, बस अपना रात का क्लोजिंग का ही सूट कर पाई थी। तो यहाँ पे रात के नौ बज रहे थे, किचन एकदम साफ़ सुथरा कर दिया था मैंने। और आज रात में मैंने जैसा आप लोग को बताया था कि बिरयानी खाने का मैंने तो बिरयानी ही बनाई थी, बट कोई वीडियो शूट नहीं कर पाई थी क्योंकि भूल भी गई थी और बहुत जल्दबाजी में मैंने खाना बनाया था और बहुत सारा चीज़ बनाया था, लेकिन आप लोग को बताना भूल गई थी। तो यहाँ पर ये बिरयानी है जो मैंने बनाई थी और वो ख़त्म हो चुकी थी, थोड़ा सा बचा था और ये दिन का सादा चावल बचा था जो आज खाया नहीं गया और इसमें कुछ चीज़ें थी। और देखिए मेरा किचन पूरा साफ़ सुथरा है, रात के नौ बज रहे हैं, झाड़ू बर्तन सब हो चुका है। रात में मैं झाड़ू वैसे नहीं लगाती हूँ लेकिन किचन क्लीन करके ही सोती हूँ। तो थैंक यू, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।